आएए देखते हैं investor को किस में ज़्यादा कमाने को मिला ये share में ये 5050 index में 1-1 2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्त 2020 को share price थी और index था और करंट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे क्या हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इंवेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च में इस इंवेस्ट्मेंट की वेल्यू हो गई और करण्ट शेर इंवेस्ट्मेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपे Nifty 50 Shares में इंवेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इंवेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इंवेस्ट्मेंट की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इंवेस्ट्मेंट की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन ज्यादा हुआ है इसलिए 1st पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2nd पॉइंट Nifty ने जीता 3rd पॉइंट Share ने जीता आधी मैच में किसने ज्यादा रंग बनाए ये इंपोर्टन है लेकिन मैच कम्प्टेट होने पर स्क्या स्कॉर बोड है ये सबसे ज्यादा इंपोर्टन है Overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये Share और Nifty का Index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया पर शेर मजबूत रहा यह कंपेरिजन है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा यह कंपेरिजन है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा Thank you